आपके मनोर अंजन पर अब नहीं लगेगा कोई प्रीज। स्टाप्लस के बहतरीन छोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टाप्लस के यूट्यूब पेज को माजी, आज मा अंबे ने हमारे आखो पर से जूट के अंधेरे के पट्टी को हटा दिया सच्चाई की रोश्नी हमारे सामने आ चुके गोपी वो, तुम कहना क्या चाहती हो, स्पष्ट कहो माजी, मामी जी और परिधी, कोपी ठीक कह रही है, तो समझ दिके आपने आपको, हाँ, तेरी इतनी हिम्माद जवाब दे, बोलती क्यों नहीं है, हाँ, मामी जी, क्या आप क्या कर रही है, आज मैं इसे नहीं छोड़ूगी, हाज ये क्या कर रही है, लग रही है उर्मिला बेन, शो वाजचे, हो का उचुबा, ये परिये न, ये चाहती है, कि ये इस घर में राशी की जगह ले, और ये इसमें मेरी मदद चाहती है, और मैंने साफ इंकार कर दिया, मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ बा, मैं अपनी दिक्री की जगह किसी और को कैसे ते सकती मामी जी, माजी, माजी ऐसी बात बिल्कुल नहीं है, मामी जी जूट कह रही है, तरसल सच तो ये है, कि मामी जी ने परिखी के साथ एक सौधा किया, कि अगर वो परिधी और देवर जी के बीच की दूरिया कम करने में परिधी की मदद करेंगी, तो परिधी, परिधी उन्हें तोलू-मोलू सौब देंगी, करेमें मैं मैं फिलरा जूट थी के ब Means सौधा कहता है, मामी जी अपने कानों से सुनी है ये सब बाते、 और मैं जो कह रही हो वो सच है, तेरे कान खराब हो गये, इसलिए तुझे सब गलत सुनाई देता है हाँ, वारी ने पक्ता इतना कहा, कि वो इस घर में राशी की जगे लेना चाहती है और जिगर जी को और बच्चो को अपनाना चाहती है और जवाब में मैंने उसे इतना ही कहा, कि ये नाम मुम्किन है को किला बेन, हासाथ चुछे कि हूँ पोता ना दोहित्तर ने पोतानी पासे राखवा मांगू चुछ पर मैं उन्हें किसी और के हातों में भी नहीं सौब सकती अरे हूँ तो पोतानी संगी भानेश परपन भरोसो नती राखती तो इस चोकरी पर कैसे भारोसा रखूंगी मामी जी आप जूट कह लिए मैंने अपने कानों से साफ साफ सुना है आप बातों को घुमा रही है हाँ गोबी बेन, आपने ठीक सुना मैंने उर्मिला मासी से मदद जरूर मांगी थी मुझे राशी बेन की जगा दिलवाने के लिए लेकिन बच्चों को आप से अलग करने की ऐसी कोई बात नहीं हुई थी घुपी बेन, ऐ तो स्रुप इतना चाती हूँ कि जीक्स मुझे प्यार करने लगे और बच्चे मुझे अपनी मौम की जगा एकसेप्ट कर लें हाँ यह सच है कि मैं राशी बेन की जगा लेना चाती हूँ ना सिर्फ इस घर में पुर्मि मासी की लाइफ में भी अगर आप इस बात के लिए मुझे खुदगर्स कहें या सेल्फिश कहें तो हाँ मैं हूँ सेल्फिश मैं जब इस घर में आई तो मैंने जिक्स और राशी बेन का प्यार देखा एक हस्बेंड और वाइफ का प्यार और मैंने इस घर में आने के बाद ही जाना इस एक माँ का प्यार क्या होता है आपमें जो देखा वो मेरे लिए एक नए एक नए एक्स्पिरियेंस था एदै कि मॉम वही होती है जो गल्ति करने पे ढाटे और कुछ अच्छा करने पे आपको सपोड़ करें और एसी मा को एने पहली बार आप में ही देखा है कोकी अंटी कोपी बेन गुलकु राइड है, मैं सेलफिश हूँ और मुझे पहुत कुछ चाहिए जीक्स का प्यार चाहिए मुझे कोकी अंटी में अपनी मा चाहिए मुझे ये सारी फैरली चाहिए ये राशी बेन जैसी होना चाहते हैं, उनी के जैसे लखी और येस, मैंने ये सब पाने के लिए पुरमी मासे की मदद मांगी अब ये कितना सही और कितना घलत वो में नहीं चाहते हैं, बट आप वांट इस पर्स परिभी, गोपी वाओ मैं तुम से सुनना चाहती हूं, कि तुमने क्या देखा और क्या सुना कमरे में अंधेरा था, और इन्हें नहीं पता था, कि मैं वहां मुंबत्ति लाने गई तभी मैंने ये साफ साफ सुना था कि परिधी मामी जी से कह रही थी कि उसने मामी जी के साथ हाथ इसलिये मिलाया ताकि मामी जी उसकी मदद करे, देवर जी और उसके बीच की दूरिया को कम करने के उन दोनों को पास ले आए इस घर की बहु बना दे और उसके बदले में परिधी मामी जी को तोलू मोलू को उन्हें सौपना चाहती है आपके मनो रंजन पर अब नहीं लगेगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को